नोन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स पास कीजे, मैंसर जल्दी में थी, कास चुड़िया न, मोटर वाला आगया तो मेरे चुट्टी करतेगा, वैसे भी ये पैसे वाले बने जालिव होते हैं ये मोटर तुम्हारी तो नहीं? तुम इसके मालिक हो अच्छा मैं चलती हो ये, एक तो शिशा तोड़ दिया, नुफ्सान किया, उपर से चुप के से भाग रही थी मैं भाग रही थी, मैं तो जा रही थी आची, जा़ पी न ही रही थी, आ रही थी आना चानद तो लगई रहता है, कोई आता है कोई चाता है अबर्दार, जो एक कदम भी आगे बढ़ाया, ये लुक्सांगुन बरेगा, हाँ, तुम जैसे लोगों को, तो पुलिस के हाले करना चाहिए नहीं बाबुजी, मैंने जान बूचकर कुछ नहीं किया, नाश्ते में मेरा फॉप हिसल गया, ये रख लो, पचीस रुपए, मेरे दिन भर की कमाई, दिन भर की कमाई, हाँ, ठीक है, ठीक है, आइंदा साड़क पर उचलना गुदना छोड़ दो, समझी, छोड़ दो, ये ल अरे, दाना, ये तु लगणा क्यों रही है, कुछ नहीं, कपड़ा उपर करो, क्या, अरे, कपड़ा उपर करो, ने, ये तु जखम है, हाँ, यही धरो में आपी आया, ये, चाब वा, मैं हल्दी जूना लगा लूँगी, ये दवा बहुट चलती है, बाबुजी, जब, रहें, जब, जयर फेल जाएगा, प्छेल, जयर फेल जाएगा, नहीं, नहीं, झा, आह, भ जवा, जय जब, आहीं, तीन कपंदर, किपना दोर से जलाती है, तरहां जब जायाएगा, नहीं, नहीं, आ जब, आ गई, भी, आप्याज़, इसम प經गका है, लो फिज़ consegu gosh wa?」 यह गोली और यह टॉनिक बेटी मेरे कारण तुझे कितने दुख उठाने पड़ते हैं क्या दुख उठाती हूं नाज गाने में बहुत मज़ा आता है बाबा सब देख रहा हूं बेटी तेरे पाउं की यह चाले मुझसे चुपे नहीं है बेटी तुम तो बेकार की चिंता करते हो बाबा रात में हल्ली कूट कर लगा लेती हूं सुबह तक साफ हो जाते हैं बस पिर शाम आ जाती है और फिर चाले पड़ जाती है बेटी मेरी इस बीमारी ने तुझे सडकों पर पहुँचा दिया है ना जाने दुनिया वालों की कैसी कैसी नदले तुझ पर पढ़ती होंगी बेटी अपनी नजर अच्छी हो तो बाबा दुनिया की कोई बुरी नजर कुछ नहीं बिगाड सकती हाँ बेटी तुम तो जानते हो नौकरी बिना सिफारिश के मिलती नहीं बुरे वक्त में इस खेल तमाशे से थोड़ी बहुत कमाई हो जाते है थोड़ा बहुत काम चल जाता है बस तुम जल्वी से ठीक हो जाओ फिर ये खेल तमाशा में तु अपनी उमर से बहुत बड़ी हो गई है बेटी कितना बहुत सर पर उठाय फिरती है परंतु, मैं तुझे सिवाय दुखे और कुछ नहीं दे सका बेटी तो मुझे ही कौन सा सुख दे दिया है, दाल है तो चावल नहीं, चावल है तो तेल नहीं कितने रुपे लाई है ये पचीस रुपे, पचीस रुपे, कान में डालूं क्या दवा, दारू, फल, फ्रूट, क्या, क्या लाई है अपने बाप के लिए और मेरे आपने पचीस रुपे दे दिये अब इदर उदर क्या देख रही है, चाडू, कटका, बर्तन, कपड़ा कौन करेगा तेरा बाप मा, मैं भी सारा काम कर देखी तो चलो ना करो ना काम, कमबक्त ने जीना हराम कर दिया, अब भी करती हूँ क्या है यह प्यार की निशानी, वाट, येस, तुमारी मोटर का कांच बनवाने गया था, तो देखा, तुमारी सीट के बाजू में ये हसीन चोरी तुमारी चिपी हुई थी, जो हमारी जासूसी नजरों से बच नहीं सकी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, आरे बात है, मुझसे का चुपाते हो, मैं तो तुमारा दोस्त हूँ, बच्पन से लेके स्कूल तक, स्कूल से लेके कॉलेज तक, और कॉलेज से लेके फ्रैक्टरी तक, तेरी दोस्ती पर पूरा भरोसा है, इसलिए तुझसे मश्वरा करन यह देख वाव वेरी गुड यह पाहल वाली नेरोबी वाली चाचा जी ने फोटो भेजा और लिखा है कि लड़की मैंने पसंद कर लिया है फॉरन चले आओ शादी की तैयारियां भी शुरू कर दी है मुबारक हो मुबारक की लड़की को ना देखा ना मिला और शादी कर लूँ ऐसा कहीं होता है माना कि चाचा जी की बहुत एहसान है मुझे पाला पोसा बड़ा किया यहां तक पहुंचाया लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि मैं किसी से भी शादी कर लूँ आखिर अपनी दी एक नदर होती है यार जिंदेगी पर का सवाल है कोई मजाग थोड़ी है आरे तु घबराता क्यों है यार मैं अभी तेरी टेंशन दूर कर देता हूं तू शादी से इंकार कर दे मैं अभी चाजा जी को फोन मिलाता हूं अबे क्या कर रहा है क्यो क्यों चाजा जी का घुसा तुझे नहीं मालूम नाक पर मखी बैठती है ना तो ना काड़ देंगे इतने ख़तर नाक है अरे दोस्में घबराने की क्या बात है मेरे दिमाग में भी कंप्यूटर है तेरी हर मुश्किल का हल है मेरे पर एक निठीत हम आप आप ही को याद कर रहे थे आप दोसों बर्द जियेंगे वो सब मैं नहीं जानता मगर तेरी शादी तक जरूर जियूंगा सब तैयारिया हो चुकी है और कार्ट छपने मैंने दे दियें आपरे कार्ट छपने दे दियें घिचा जी क्या है कि मैं आप से बहुत डरता भी हूं शर माता भी हूं और डर रहा हू आरे इसमें डरने की क्या बात है बोल ओ क्या बोलाई ॐ तुने शादी कर ली आlling ल्यार टाली कैंनों को भल दे चाज los Gör listen Me station Me मैं, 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 मैंने, मैंने शादी कर लिए, शादी कर लिए, मैं तुझे गोली मार दूँगा, तेरी तो, क्या हुआ, अबे, कंप्यूटर की आउलाद, बुरी तरह परस रहे हैं, क्या करूँ अभी, जल्दी बोल, तलाग दे दे, तलाग, हेलो, चाचा जी, देखिए, अगर आप चाहें, तो मैं तलाग दे देता, तलाग, खबरदार जो ये बात मुझे निकाली, बहु कहा है, बहु कहा है, बात्रूम में, नहा रही है, नहा रही है, नहा रही है, आफिस में, नहा रही है, आफिस में, नहा रही है, आफिस में, नहा रही है, आफिस में फोन प्लायक! वे गंचा का, पासा देना तुम साने! आप रे! कहांगे ये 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 या तो! ने, ने, मैं, वो नहीं, नहीं! आखरी तुम चाती क्या है? क्यों तो मेरे पीछे बढ़ी है? मेरे शीशे नंतरा क्या बिगाना है? अभी उसी दिन नया लगवाया है! एक, एक बार और लगवालो! भूल जोक इनसान से होई जाती है! खसम से अब दुबारा इस सड़क पर नज़र नहीं आउंगी! मेरी अठानी! अरे, ये क्या? ये तो खूर निकल रहा है! अरे, कुछ नहीं ठीक हो जाएगा! नहीं, जहर फ़ल जाएगा मोटर वाले साँ! एक मिनिट! लग! इसाब चुकता! क्या? क्या जाएगा अरे, ये! अरे, मोटर वाले साँ! मा ये बटवा मुझे देदो बाप रे बाप इसमें तो नौटी नोट भरे नहीं मा ये रुपए मेरे नहीं है एक मोटवाले बापू के है उनके जेब से बटवा गिर गया था मैंने उठा लिया जहां मैं गाती हुँ ना आज वो वहां आएंगे मैं वापस कर दूगी आजी जा बड़ी आई वापस करने वाली ज़रा हाथ लगा कर तो देख आठ काठके रख दूगी मैं तुम्हें नहीं दूगी यह मानत है आजी छोड़ी सा मानत को घर आए लचमी को कोई वापस करता है नहीं मैं नहीं दूगी आजी देगा तो तेरा बाप भी हरामजादी, भाग कर जाएगी कहा, आएगी तो यही न वापस मैंने का फोन नीचे रख दीजिए, आजी फोन नीचे रख दीजिए नहीं रखेंगे, तो मैं रख देता हूँ आप, आप कौन है, बगार इजरूत अन्र कैसे आए, क्या नाम है आपका आपका क्या नाम है, आप कौन है, जिस बेतकर लुफी से आप इस घर को इस फोन को इस्तेमाल कर रहे हैं, यह आपके बाप का घर है, आपके बाप का घर है, जबान समाल कर बात कर बुड़े, तुम्हारी बुदूर्गी का खयाल कर रहा हूँ, वरना एक उल्टे हाथ की पढ अपनी शकल देख कबाल यह की दुकान लग रही है, आनन्द कहा है, अरे तुम कौन होते हैं पूछने वाले आनन्द कहा है, मैं उसका चाचाओंगे, तो घर में होगे, जी, चाचाचा जी, आनन्द के, आफरिका वाले चाचा जी, जी, चाचा जी, मुझसे फूल हो गई, मुझसे चुख हो गई, आप मेरी गर्दर मरोड कर, आप मेरी गर्दर को मरोड कर, और जी, पली पूरेज में यहाजिए, आप चाहजे जो सदा दीए, मैं नालायक हूं, मैं त्याचा जी, अरे मुझसे और भी ते, मुझसे को पूछ रहा हूँ आनन की बीव कहा है कहा है I don't know what आनन की बीव मैके गई है अरे अभी तो उसकी शादी हुई है अभी से मैके चली गई मैं भी यही कहता हूँ यह भी कोई तरीका है चाचा जी खैर सब तो और तरीके मैं सिखा दूगा उससी देखने में कैसी है बहुत हुपसूराँ और सभाव मौडन होते हुए भी हिंदुस्तानी नारी लिदुस्तानी सब बेदा की जीती जाखती तस्वीर और चाचा जी खाना तो ऐसा बहिया बनाती है कि मैं कहता हूँ बिना भूग की आजमी खाना खाना जाए और किसी कोफ्ते तो उनकी स्पेसिलिटी है अचा अजय वो तो मेरी भी फेविलिटी से आजमी पसंड है आज़ा आज़ा जी आज़ा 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 आप बिने खबर दी आगए खबर तो मैं तेरी लेने आया हूँ मुझे सब मानूम हो गया है तू जोरू का खुलाम बन गया है जोरू का गुलाम और क्या दुलन को मैंके क्यों जाने दिया कौन सी दुलन चाचा जी भावी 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 हाँ चाचा जी हुआ ऐसे कि वो चली गई मैके, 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 और तू देखता रह गया, अब ख़ड़ा क्या है, जल्दी से जा और बहु को लिया, मैं उसे देखने आया हूँ वो सब तो ठीक है, आप ये बताईए, कि आप यहां पर कितने दिन रुखेंगे, दो तीन दिन हाँ, तो मुझे बड़े अफसर जिसात कहना पड़ता है, कि आप अपनी बहु को नहीं मिल सकते, क्यों, क्योंकि उनके खानदान की रीत है, कि लड़की शादी के बाद पहली बार, जब अपने ससुराल से मैके जाती है ना, तो पंदरा दिना तक मैके से ससुराल वापस नही लेकिन चाचाजी ऐसा हर्गिज नहीं हो सकता, देखिए ना, हम लग लड़के वाले हैं, हम महानी जाएंगे, लड़के वालों को, लड़के वालों को जाना चीए, है ना, तो फिर आप जल देज़े नहादो कर तेयार हो जाएगे, मैं अभी उसे कान से पगड़कर कर देंगे, पहले गोली मारेंगे, फिर दफन करेंगे, अभी मुसीबत की जड, जल जी जो को तरकीम निकाल, चाचाजी अभी आकर पूछेंगे, बहु आगई, बहु आगई, बहु आगई, अच्छा, गुड, बेरी गुड, अभी कहां से आ गई, मुझे क्या मालों, चा बहु आगई, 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 बहु जिए निकाल दिमाग से, कहीं चाचा जी यहाँ भी आदम के दो, बहू जोज़ी, जोज़ी, जोज़ी क्यों भाज़ु क्यों भई, नहाचुकी बहू, मगर बहुत घुश्से में है क्यों अरे, और अनन भी घुश्से में है, अंदर बहुत जोड़ों की लड़ाई चाचा जी पर फेज़ी, और इस लीगए चलिजाओं हाँ हाँ, जा रही हूं, मैं भी जाकर काजूं के दर्वाजा खट़़ाऊंगी आरे, जा जाकर खट़़ाँ शट़ब यूशट़ब शट़ब शट़ब मेरी आंखों में धूर जोग रहा है, मुझे बेविकुफ बना रहा है और राजा तू, तू तो सूरत से चम्चा लगता है, सब से पहले तुमे बोली तुझे और फिर पांच गोलिया तेरे लिया मैरी बाता सूरिया मेरी बाता सुनिया मैं बहुत देर से तेरी बात सुन रहा हूँ मुझे थे च्ण तूने शादी के कीए की है, राजा को हादर नाजर मान कर के तो आख़र है तो नगर तो हाद आहाँ बहू लो.. पाहाखे बहु रहु हु कुल तुम्हें देखने को हम तरस गए बभू जो सुना था उससे बढ़कर देख रहा हूं यह रहा चाजा जी है हाँ चाजा जी अफरिका वाले महरोबी से आए है तेरी पसंद की दाद देनी पड़ेगी कितनी अच्छी बीवी ढूनिये तुने यह सब क्या हो रहा है मैं ना किसी की बहु हूं ना किसी की बीवी हूं दे मुझ दिखाई नहीं दी मारा पर्स कहा है यह लिजय है ना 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 भूँ तेरे पैसे जो और मुझ दिखाई दे है हम अभी आते हैं अभी आते हैं लेकिन सुनिये यह क्या दमाशा है मैं आपको यह पस वापस देने आई थी कल की बात छोड़ो आज मैं बड़ी मुसीबत है तो पर यह अचानल नहरोफिज यहां चलिया है मेरी दुलन को देखने के लिए और तुम्हें देखकर आपके दुलन समझ बैठे आपने उन्हें यह क्यों नहीं बताया कि यह गलत है इसलिए के उनका दिल तूड़ जाता है देखो अगर तुम थोड़ी सी मेरी मदद कर तो आप चाहते हैं कि इस जूट को निभाने में मैं आपका साथ दूँ मेरे लिए ना सही चाचा जी के लिए वो बड़े अर्मानों से अपनी बहु को देखने आये हैं माफ कीजे मैं आपके चाचा जी को धोका नहीं दे सकती ठेरो अगर उने सच का पता चल गया तो वो म मैं जिन्दगी पर तुम्हारा ऐसा नहीं भूलूंगा ये क्या पट्टी पढ़ा रहा है बहु को जी वो अपना खांदानी बेग्राउंड संजा रहा था बेरी गूड लो बेटी मुह दिखाए जीती रहो ला तुम ये क्या कर रही हो खाना पका रही हूं खामका तकलिफ के उठा रही हूं खुद तकलिफ में डालकर अब पूछ रहे हैं कि तकलिफ क्यूं कर रही हूं मेरा मतलब ये था कि किसी अच्छे से होटल से बढ़िया खाना मंगा लेते हैं और चाचाचा जी कहते हैं कि खाना तुमने बनाया कर्रेक्ट मैं जूट नहीं बोलती और फिर आपके चाचा जी मेरे हाथ का खाना खाना चाते हैं मगर वो नर्गिसी कोफते है जैसा भी आयका बना दूंगी वैसे तुम पथर के साथ क्या कर रही हो पीस रही हूँ पीस क्यों रही हो ये मिक्सर है ने इसमें मिक्स करो मिक्सर चलाना मुझे नहीं आता मारे गए देखो अब भी कहता हूँ कि आप कुछ मत कहिए ये मर्दों का काम नहीं औरतों का काम है आप यहां से चले जाए बस आई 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 जिसको मिक्सर चलाना नहीं आता वो नर्गिसी कोफते के हाग बनाएगी चाचा जी के सामने और तारिफ करो बेटे जैसे ही चाचा जी के मुह में कोफते काने वाला गया तेरे मुह पर जो तब्लाचा पड़ेगा तेरे थोबडे का डिजाइन चेंज हो जाएगा चल चल अब चल आगे माता जी चाचा जी आज आज आप पहली बार मेरे हाथ का पका हुआ खाना खा रहे हैं किसी कोफते दीख रहे हैं तो अच्छे लग रहे हैं खेर हम आपी खा के बताते हैं तुम लोग भी शुरू करो ना क्या है के चाचा जी हमें भूख नहीं है मैं तो यहां तक कहता हूँ कि आप भी मत खाईए अभी क्योप आप अभी काना तुमने बनाया अजी आच्छे नहीं लगा ना नहीं बहुत अच्छा लगा अजी बहुत अच्छा लगा तैंकी चाथीजी थेंकी विरमच्छे थेंक्यों तुम खड़ी क्यों बैठो ना बैठो बैठो आप भावी ले ले कुफते ले ले कुफते ले बनाया अच्छे बहुत और तुम लोग में तुम बीलो ना पट ले ले लटो वाह क्या बात है यह पुरानी आदत नहीं गई तेरी वाह क्या बात है ठीक सेखा निगा और मंगल सूथ यह लीजिए अब लगती है तू हमारे घराने की बहुत तेरा सुहाग सदा बना रहे है आनंद देख कितनी सुन्दर लगती है बहु इस लिबास में हम कितनी ही बदल जाएं पर असली खुबसूर्ती हमारी संस्किती में ही है जी हाँ अच्छा जाजी जी मैं आफिस चलता हूँ नाश्ता तो करते चाहिए मैं आफिस में जाकर नाश्ता कर लोगा आफिस में नाश्ता कर लेगा अरे बहु नहीं है इस घर में देख तेरी कोई पुरानी आदत अब नहीं चलेगी बहु इसके लिए नाश्ता लगाओ जी अरे शुक्र कर कि तुझ जैसे गधे को ऐसी होनहार भी भी मिली है चल अब मैं चाहिनी पीता है बहु तुम भूल गई ये तो दूद पीता है और वो भी ओवल टीन डालकर मैं भी लेकर आती हूँ इतना बड़ा हो गया अभी तक बच्पन की आदत नहीं गई नमस्ते चाचा जी गुद मॉर्निंग अभी तक आपका नाश्ता ही चल रहा और दुनिया में क्या से क्या हो गया यह देखिए एक कनेडियन प्लेन हाई जैक हो गया है यह देखिए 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 मेरा चश्मा कहां गया शायद ऊपर है यह देखिए जरा तू पढ़के सुना देए यह दो पढ़देता हूँ तू किस खुर्शी में पढ़के सुनाएगा नश्थकर अमड़काजी पढ़ना क्या है चोरी चकारी मार पीड के लावा आज कल के पेपर मो होता ही क्या है वाई दिवे तेरी जबान है यह किसी लीडर का बयान कभी यह कहता है कभी वो कहता है यह संज नहीं जाता जिए वामोश बटी सुनाओ और यह करागा एन एर कन एड़ा, DC-10, flight number AC-408, flying from Toronto to London is reported hijacked when reports came in last, it was heading for an unknown destination it is reliably learnt that all 147 passengers aboard are safe the government is trying to establish contact with the pilot and the hijackers जाचा जी, मैं आफिस चलता हूँ बेटर है अरे, क्या हुआ ऐसे? नाश्ता छोड़ के चला गया? दूद बेटी, इतनी सेवा तु करेगी, तुम्हें जाओंगा ही नहीं, यहीं रह जाओंगा अरे बाप रे, ये लड़की मरवाईगी है में बेटी, तेरे कौन से रूप को मैं क्या नाम दूँ? कौन सी अच्छाई है जो तुझ में नहीं? तुने तो सारे घर को मंदिर बना दिया है देवियों के गुन तुझ में भरे हैं मुझे इतना मान मत दीजे, चाचा जी मैं तो, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ बेटी, तु अपना मूल क्या जाने? तु तो एक नेकी है, जो कि कहीं से बटक कर हमारी तकदीर में आ गई है मैं अब यह कर ढूंने निकलता, तो तुझ ऐसा हीरा ना ढूंद पाता आँ बगवाम तुम दोनों का हमेशा खुश रखे हजारों खुशियां दे यह दो एक दिन क्या गुजरे, खुशियां समेट के लिए जा रहा हूं अपनी आँखों सो तुम दोनों को सुखी देखा, अब तो बस यही तमन्ना है बेटी, कि अगली बार जब आउं, तो तेरी गोद भरी देखूं आ बेटे राजा, मुझे ऐपोर्ट छोड़ा एपोर्ट पर तु मेरी नजरों के सामने होगा, तो मैं जा नहीं सकूँगा अब आनन बाबू, यह कपड़े और यह कहने, आपके चाचा जी अपने बहु की दिलाए थे, इन्हें रख लीजे, मैं चलती हूं आपके चाचा जी चले गए, मेरा काम खत्म हो गया, देखो, तुमने बहुत मदद की है मेरी, मैं बहुत एहसान मंदू तुम्हा रहा हूं कोई बात नहीं सुनो इतनी जल्दी क्या है, चाय पीकर चले जाना अभी तो पी है चाय ओ, मैं तो बुल गया था नमस्ते सुनो जरा ड्राइवर को आजाने दो, वो तुमें छोड़ देगा मुझे कोई लेने नहीं गया था, फिर छोडने क्यों जाए अगर तुम बुरा ना मानो तो कुछ पैसे रख लो पैसे किसलिए बात यह के तुमने चाचा जी कितनी देखवाल, इतनी सिवा किया है उसके बदले में मैंने जो कुछ किया है, उससे कहीं जादा पा लिया है आनन बाबू, आपके चाचा जी ने मुझे वो प्यार दिया है जिसे पाने के लिए मैं जिन्दे की भरता रस्ती रही हरामजादी कहां गायब थी? किस यार की गॉप गरम करके आ रही है? इसे गंदी बात अपने मुँसे मत बिका लू, मा कंदगी ठेला के खुद आ रही है और मेरे मुँ लगती है कमीनी आज मैं तुझे नहीं छोड़ूगी मार, मार के तरह बुरता करा दूँगी क्या हुआ हुआ क्या हुआ, क्यो मार रही इस बिचाहिनी को? पूछो इससे, तीन दिन तक कहां गायब थी? रुपए के साथ किसी होटल में अपने लाट भी लुटा कर आई है आरे ये तुम्हारी बैटी ने बाप की कशनी है मैंने कुछ नहीं किया बबा मैं तुम्हारी कश रुखा दी हुँ मत मारो मेरी बैटी तुम्हारो तो बीच में से ख़़आ बाप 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 सुनिये देवकी का घर यही है ना कौन वो नाचतमाशे वाली देवकी यह वो तो चली गई बाबू कहां कौन जाने कहां विचारी का बाप मर गया सोतेली माने घर से निकाल दिया जब से जनम लिया है ना जाने कितने जनमों का दुख भोग रही हूँ एक दुख्यारी बे सहारा कमजोर औरत समय से कब तक लड़ सकेगी मुझे शक्ति दो मां कि मैं इज़त के साथ जी सकूँ अगर अगर इतनी शक्ति नहीं दे सकती तो मुझे अपने पास बुला लो देवकी मैं तुम्हें लेने आया हूँ नहीं अब मुझसे ये खेल नहीं होगा बार बार पत्नी बंदे का नाटक अब मैं और नहीं कर सकती आप नहीं जानते एक औरत का कितना अफमान होता है कितनी तकलीफ पहुँशती है उसे देवकी इस बार मैं तुम्हें हमेशा के लिए लेने आया हूँ मैं मैं तुमसे चादी करना चाहता हूँ जी दुर्गा मा गवा है मैं इसके सामने तुम्हारी मांग में सिंदूर भर रहा हूँ यशू मैं आपको पेचाने नहीं लेकिन मैंने आपको पेचान लिया आप आप हमें जानते हैं आप तूरिस्ट हैं रास्ते में बारिश आगई सामने हमारा बंगला नजर आ गया ठीका न मैंने मेरा गैस कभी गलत नहीं होता जी आप बात तो यही है तो फोरण अंदर चले आएए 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 न आएए बिन बुलाय मैमान दुनिया को अच्छे नहीं लगते लेकिन मुझे बहुत अच्छे लगते आएए ना बैखिए तेंकी र्यमुच जी यहाद मेरा ये ना प्रिए गहाता government त्यम्हें लॉट आफ की त्वच्णा और मुझें अंप रूंताँ कश्छे मैनी हो गए हैं लेकिन आपने अपने बारे में कुछ नहीं बताया है मेरा नाम आनंद है और यह मेरी पत्नी देव की हाँ वो तो इन्हें देखकर ही बता चलता है हां जी इनके शर्माने का अंदाज बता रहा है कि इनकी नहीं नहीं शादी हुई है और आप दोनों हनीमून बनान कि जरूत है क्या कहीं जनाब क्या पिएंगे विस्की रम वाटका और नहीं नहीं हम लोग तो बारिश की वज़े से इस मौसम में तो दोस्त हर गुना सबाब होता है और राइट ब्रेंडी ब्रेंडी नहीं नहीं इन्हें पीने की आदत नहीं है एक रात कहीं से पीके चले पेकप कॉफी अच्छा थैंक यू हम भी याद नहीं रहेगा इन्हे तो आपको किस लिए अपने साथ लाए है मेम साथ आप से पुछ लेंगे क्या नाम है मेरा आनन्द थैंक यू आपका नाम तो मालूम हो गया लेकिन काम बारा स्टिल कंपनी मेरी है और फिर प्रापरटी का भी कुछ बिजनस है भाई आप जमीन वाले हैं मैं पाइरट हूं आसमानों में उड़ता रहता हूं इसलिए इनकी जिबान जमीन पर टिकती नहीं हमारा सारा कुसूर यह है करते हैं वाकई आप लोगों से तो मिलकर ऐसा लगा कि जीना इसे कहते हैं है जी इनोंने सिखा दिया थैंक्यू अरे यह क्या मिल गई तो वो क्या कहते हैं कि तेरा हाथ हाथ में आ गया कि चिराग राह में जल गए आप शायरी का भी शॉक रखते हैं इसनी खूबसूरत ब आप लोगों से मिलकर तो ऐसा लगा जैसे जिन्दगी से मुलाकात हो गई अब इजादत दीजिए और भाई वान फो तो रोड हो जाए जी नहीं ना तो फिर इने रोड नजर आई की और ना ही यह माटूंगा वाली लगता है वारिश भी रुख गई है अब चलते हैं एक शर्त पर कल लंच हमारे साथ खाई लेकिन कल तो हम वापत बंबई जा रहे हैं मगर एक बास जरूर है यह मुलाकात हम जिन्दीगे पर नहीं बूलेंगे हम भी नहीं बूलेंगे और भगवान ने चाहा तो हमारी मुलाकात कही अदिए अधिना कहीं जरूर हो जाएगा अचा जी नवाफ से अधिय बाइए जो बाइए और ना इस कपल नहीं पर फिर अजिए इस कंप अजिए इस अनन्द अनन्द प्रिशे वारिए सुनो तो मैं काम कर रहा हूँ सोजा प्रिश्ट यह क्या हो रहा है योगा योगा सुबह होता है रात को नहीं सोजा सुट कर दिएफ झाल लोग्टो बुख बुख झाल लोगन माजन अ साड़ी तू कर दूख खिएफ झाल अ झंक हुआ झाल उड़न अ… अफू! झाल झाला युऔ तूश कर दिस तूझ खो तूप झाल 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 फूझ झाली झाल टो नट्टू मैं सब समझ रहा हूँ कश्मेर में हनीओन मना कर आई हो दिल ने भरा नहीं भरा कि अच्छा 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 आग लगा कर केती हो छोड़ दो अब तो मैं आग बुजा करी छोड़ूंगा तुम समझते क्यों नहीं यह जो जवानी की भाषा है मैं खुब समझता हूँ नहीं मानुगी नहीं ठीक है मैं बाप बनने वाला हूँ इतनी बड़ी खुशी अपने पेट में छुपाय रखी मुझे पताया तक नहीं इसकी सजा तो मैं तुम्हें जबूर दूगा यह क्या कर रही हो पौदा लगा रही हूँ गुलाब का हमारे फूल के साथ-साथ यह पीखिलेगा बड़ा होगा अब इसे इतना ख्याल है उसका माँ हुना तुम्हें तो कोई फिकर ही नहीं है कोई खुशी नहीं है मेरी खुशी आप गिन नहीं सकेंगी ज़र आई तो मेरे साथ कहां अरे आई है तो सही अरे बोलो तो कहां में जा रहे हैं यह देखिए अब बोलिये मेम साथ मुन्ने की फिकर आपको ज्यादा है या मुझे कोई शिकात है भी हाँ है सब खिलोंने मुन्ने के लिए आपने ये कैसे सोच लिया कि लड़का ही पैदा होगा लड़की भी हो सकती है हुणुछ मेरा दिल कहता है कि लडका ही होगा लेकिन मेरा दिल कहता है लडकी होगी alay bhai लडका होगा लडकी होगी अच्छा ठेरो, जगड़ा किस बात का, अभी बता लग जाएगा, एक मिनिट अलो, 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 हाँ, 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 डेफिनेटली, that's my good boy बोई, क्या मतलब, मेरा गेस कभी गलत नहीं होता, लड़का ही होगा गलत, लड़की होगी अरे कमाल है, सुना नहीं तुमने, अभी भी तुम उसे बाते कर रहा था कह रहा था, पापा, मैं पाइलेट बनूगा, और तुम्हारी तरह आसमानों की सेर करूँगा अजी मेरा बेटा मेरी तरह बहादूर और जिंदा दिल बनेगा अच्छा बापा, सब कुछ बनाना उसे, मगर अपनी तरह बात उनी नहीं बनाना मुबारक हो, लड़का हुआ है लड़का, बादी मारली मेरे यारने अरे, तु मुझे क्या मुबारक बात दे रहा है, मैं तो पहली से जानता था प्लीज डॉक्टर, मैं तो पहली से जानता था, हमारे खांदान में हमेशा सब पहले एक बेटा प्रदा हुआ है समझे है किसमें गई है शकल उसकी जी वह शकल हाँ, देव की बर वरे गूड वरे गूड, तुछ नालायक में तो नहीं गई अच्छा फोन दे बहू को जा सर, प्लीज प्लीज डॉक्टर नमस्ते चाचा जी बहू, तेरे कदम देखते ही मैं समझ लिया था कि इस घर की तिसमत आप चमकने वा दिया और वही हुआ, आज तेरी गोद में इस खांदान का चिराग है बेटी चाचा जी आप, आप कब आ रहे हैं बेटी आने को तो मैं अभी इसी वक्त चलाऊं मगर ये कमवक्त डॉक्टर मेरी जान के पीछे पड़ा हुआ कहता है मेरा ब्लड प्रेशर हाई है और मुझे आराम करना चाहिए अब तुम ही बताओ, फीज की फीज लेता और उपर से हुकम चलाता है मुझ पे बेटी, किधर है मुन्ना, जरा फोन तो दो उसे क्या मुन्ले को फोन दूँ मैं बात करना चाहता हूं उससे चाचा जी, मगर वो तो वो तो क्या, फोन दोना उसे ठीक है, ठीक है देती हूं कितने समझदार बच्चा है फोरण समझ गया कि दादाजी से बात कर रहा है पेटे, हमारे खांदान में तू ही एक समझदार बच्चा प्रता हुआ है किधर रहे तेरा बाप कि अच्छा के पंजे से छूटा, सीथा चलाओंगा और राइट? ओके, बाइट! माइ ग्रेंट सुन! ओके, ओके, लेक में चेक और ब्लग प्रिशर सुना तुमने राजा कहता है कि आफिस के काम से मुझे कश्मीर जाना पड़एगा अब तुम ही बताओ, मुझे को छोड़ कर मैं कहीं जा सकता हूं मिस्टर आनंद, कश्मीर तो आप चले ही जाएए और मुझे को भी साथ ले जाएए यह आप क्या कह रही है इतने छोटे से बच्चे को हिल स्टेशन पर ले जाएए आजकल तो एक दिन का बच्चा भी इंडिया से लंडन पहुंच जाता है मिस्टर आनंद, मैं अब्जर्व कर रही हूं आपका बच्चा थोड़ा कमजोर है मेरी राय है कि हिल स्टेशन की क्लाइमेट इसके लिए भी अच्छी रहेगी आपका ये सेवक खादिम शोहर आशिक दिवाना परवाना ये किसमस की रवाय है आज ही हमारे होते हुडे आप ये जहमत क्यों करेंगी चलो हटो, आज बड़ा ख्याल कर रहे हैं मेरा आपका नहीं मेम साहब, हमारे होने वाले बेटे का इसलिए हम आपको कश्मीर से बंबे ले जा रहे हैं ताके हमारा होने वाला बेटा, बड़े से बड़े हॉस्पिटल और अच्छे सचे डॉक्टर की निगरानी में पैदा हो आनन्द, शादी के बाद तुम बहुत कंजूस हो गय हो क्यों? देखो न, तीन घंटों को तुमने तीस घंटों में बदल दिया अगर प्लेन से जाते तो अब तक पहुँच गय होते नहीं मेम साब, प्लेन में बहुत जटके लगते हैं और मैं नहीं चाहता कि हमारे मुन्ने को जरा भी तकलिफ हो और मेरी तकलिफ की तुमको बिल्कुल भी परवा नहीं अब मुझसे जादा तुम अपने बच्चे से प्यार कने लगे हो तुमें प्यार नहीं करता तो ये प्यार की निशानी कहां से आती है अब तो हमें इसी के लिए जीना है इसी के लिए मरना है वहा ज़रो जयगा 승ादा वा जिए वीलटनन! नहां कर दे खोड़ हाँ! को व Annika लादा जीज़ opposite रसाक जादे क्वा जिए खीज़ माला जाह जादे का además कर दो दो, कि अ में एप एप जो ग। अ जर आएफ़ा वजा इसमिना में क्या नहीं द्की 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 दिटकी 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 अब बच्चे की तबेत बिलकुल ठीक है बस मामूल से सर्दी है मैं दवाया लिख देता हूँ यही हॉस्पिटल में मिल जाएंगे यही हॉस्पिटल यहीदा जी यहीदा जी आप इसे कैसे जानते है कुछ महिने पहले कश्मिर में हमारी मुलाकात हुई थी उस वक्त मेरी पत्नी भी साथ थी लिखिन आज इस एक्सिडेंट में नजाने कितने घर बरबाद हुए मेरा बेटा विक्की मुझ से चिन गया यह शोदा मेरी बहु है कल तक सुहागन थी आज भी ध्वा है आनिल पापा यह सब क्या हो गया में लुट गया गुर्वद हो गया मेरा सब कुछ चिन गया कुछ नहीं रहा कुछ इसीदाजी इसीदाजी नर्स फोरन आपरेशन थेटर एड़ी करो इस हालत में यादा देर हो गया तो बच्चे की जान को खंदा हो सकता नहीं रहा मेरे बच्चे को बच्चा लेजी आप मेरे पड़े के निशानी है मेरे पास यहीं तो सब कुछ है मेरे लिए उगरे सब कुछ हो गया तो में जिन्दे नहीं रहूंगी अब घबरे यूमत सब कुछ चिगो जाएगा जालो जालो अब मेरी बगु की जिन्दगी आपके हाथों में इस जालो बच्चा ही जालो आप सब कुछ दर्ख कर दो आपके खेए नहीं बचाद अर्टर शर्मा को खूई इने अटेंड करें डोंट धोर्त क्योई आप चुप क्यों है बुल देने डोक्टर साब अप जाए हम बच्चे को नहीं बचा सके मेरे बिच्छा मेरे बिच्छ को सिस्टर सिस्टर मेरे बिच्छ की दिन है आप लेजाए आप बहुत कमजोर है प्लीज आप लेज रहिए मैं भी दॉक्टर को बलाती हूं प्लीज आप लेजाए रहिए डाट सिस्टर अब ह्स्तर कर गोठी चैन्दे नहीं आपके हारत खराब है मेरे बिच्छ की दॉ packaging मेरे बिच्छ मुझे मेरे बिच्छ देजिए मुझे मेरे पर अब होश आया तो इन्हें बिस्तर से बिलकुर उठने मत देना ऐसे कमजोरी के हालत में ज्यादा एक्जर्शन इनके लिए खतरनाक साबित हो सकती है संजी हो कि सम्झे अब जल्दी चलिए ठीक है अब जल्दी चलिए ठीक है होडन इंजेक्शन रेडी करो ओकी सर्व डॉक्टर यह लीची यह क्या आपका बच्चा हाँ डॉक्टर मैं तो सहन कर लूँगा लेकिन यह शुदा बच्ची के बगार जी नहीं सकेगी उसकी जिन्दगी बचाने का यही एक रास्ता है लेकिन देर मत किजी डॉक्टर एक मा को बच्ची की जरूरत है और एक बच्ची को मा की डॉक्टर यह रास जिन्दगी पर राजी रहेगा यह शुदा का बच्चा मरा नहीं जिन्दा है और मैं यह भूल जाओंगा कि मेरा भी कोई बच्चा था केशन चलो दूद पिलो नहीं मुझे भूख नहीं है अच्छा बच्चा जिद नहीं करते मामी की बात नहीं मानोगे अच्छा पहले तुम आखे बंद करो क्यों तुम आखे बंद करोगी तुमें सारा का सारा दूद पी जाओंगा ओ पाता जी अब आंके को किशन अब कहां गया किशन बबुजी आपने किशन को देखा है नहीं तो कहां चला गया वह क्या बात है अच्छा तो बाबुजी के पास है आप अरे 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 भाग गया बाबुजी आप ही कुछ नहीं कहते हैं इसे किशन किशन आनन्द कहां जा रहा है बेके तू जा बिटे वही तेरे मन को शांती मिलेगी मैं अभी आया अरे अरे इसमें तो कोई भी नहीं बोलता अरे फिरगंटी हुँ आनल बाबुजी आप आप इतने भरसों बात हिंदुस्तान छोड़कर चला गया था उस एक्सिडन ने सब कुछ छीन लिया था मेरा कहां का बटकता रहा फिर ऐसा लगा मन के शांती यहीं मिलेगी बाबुजी ने सब बताया था आपके साथ तो बड़ी दुरखटला हो गई आपके पतनी और बच्चा इस बच्चे को देखकर सब कुछ भूल गया कितना प्यारा बच्चा है आईए अंदर आईए न मगर आपको हमारे घर कैसे मिल गया जिस तरह घर में तुम अंकल को मिल गई उसी तरह घर मिल गया बैठिए मैं आपके लिए चाय लेकर आज़ी जी मैं चाय नहीं पीता तो आप भी क्यो दूद पीते हैं ओल्टीन डालकर चाय नहीं पीते तो ठंडा लिली जी मैं अभी लाती हूँ आप मुझे इतना प्यार क्यों करते हैं क्योंकि आप बहुत प्यारे प्यारे बच्चे है ना इसलिए जब लाजा जी मुझे प्यार करते है ना तब मैं उन्हें घोड़ा बना लिता हूँ तुम घोड़े पर बैठोगे हैं हाँ तो ठीक है हम घोड़ा बन जाते हैं आज आ उपर अरे किशन ये क्या कर रहे हो चलो अत्रों निचे अरे क्या कर रही है आप खेलने दीजेने से नहीं माफ किजी ये बहुत शैतान हो गया है मुझे समझ में नहीं आता है कि आपके साथ इतनी जली कैसे गुल मिल गया है इसलिए के अंकल हमारे लिए घोड़ा बन गये अरे भाई हम आपके लिए घोड़ा बन गये पर आप एक बार बताईए आप पढ़ लिकर क्या बनेंगे जो इसके पिताजी थे ओ बिजनसमेन हा नहीं पैलेट आप तो जनते हैं कि इसके पिता जी पैलेट थे नहीं मम्मी मैं बिजनसमेन बनौंगा अच्छा बाबा तो बिजनसमेन ही बना यह होई नरी जी आनंद जी हमारे ये शोदा का बड़ा खिया था नमस्ते एक जमाने के बाद देख रहा हूं तुम्हें आच इंदिया से बाहर चला गया था यहां तो कोई अपना था नहीं हाँ बीटी वह मौत का तूफान क्या उठा सब ही बिचड़ गये खोरी को कौन टाल सकता है हमारे बेटे की निशानी बस यही बच्चा रह गया है य इसके सारे तुझ जिन्देगी कट जाएगी अच्छे चलता हूं बहुत दिनों बाद ऐसा लगा जैसे अपनों में आ गया हूं कभी-कभी आजाये करो बेटे जी अच्छा बेटा चलता हूं टाटा टाटा उकल कभी-कभी आया करना नमस्ते इस घर में यह नया चेहरा दे आओ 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 लीला मेंद बैठो अले पैठने की फुरसत कहा है सारा मौला और एक लीला मौसी राम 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 जाडू बना दिया है मुझे तो सब लोगों ने मिलके किस-किस का दिल साफ करती फिरो है यह लड़का कौन था शक्कल सूरत से तुम बड़े घर का मालूम होता है हमारी जान पैस्चान वाला है अच्छा शादी वादी हुई है यह कुआ रही है विचारे की पत्नी गुजर गई है ओ फिर तो कुआ रही है आजा किशेन आजा बेते कैसे हो बेटा यह लो चकली था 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 अगर आप यहां कैसी था हम आप अपने बेटे को साथ में लाया करती है मेरा बेटा मेरे साथ नहीं आता अगर आप पुरा ना माने तो एक बात कहूं जी यह लॉकेट मेरे चाचा जी ने बनवाय था इसमें भगवान की पुजा की फूल और एक रिशी मुनी की दुआई शामिल है उन्होंने कहा था कि जिसे तुम सबसे ज्यादा प्यार करते हो यह उसके गले में डाल देना फिर और तो मेरा कोई है नहीं किशन मुझे बहुत प्यारा लगता है अगर आप पुरह न मने तो इसे मैं यह पहना दू ठीक है पहना दीजी अजीब बात है यह किसी के बात नहीं मानता नजा ने आपके सामने कैसे शरीफ बन गया है शायद प्यार अपना असर दिखा रहा है अंकल चलिए ना उस जूले पर बैठेंगे हाँ हाँ चलो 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 किशन अंदर चलिए ना चाय पिकर जाएगा जी अभी नहीं फिर कभी आऊँगा बाई इंकल बाई बेटा शाली मार में बहुत अची पिक्चर लगी है पाँच बच चुके हैं छे बजने वाले चलिए उठिये और फोरण मेरे साथ चलिए तुम चलो यार मुझे एक जरूरी काम है यह रोज रोज च्छे बजे कौन से जरूरी काम पर आप जाते हैं यह मुझे मालूम है तुम्हें मालूम है? जी क्या मालूम है? यही कि यह जुल्फ का कोई हसीन चक्कर है हां हा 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 तुम डूर की सोच दोंस्त चलताओं कल मेलुगा अचर I remember मजा आएगा 집 मा मैं आएस्क्रीम आइस्क्रीम व्हों के ओर है लंड़ मरा ना तोंब्ही तुर्च वहाना चाहिए लंड़ना नहीं, आईस्क्रीम ठीक्षी वाशन काओ जाव डो सुनदे कर दो य तिम किया गलनेला खा न है मैं मैं जो चॉकलेट खाऊंगा भाई हाँ किसर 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 कहा गया किसर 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 किश किसर किसर में किसर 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 कि अभिजय कर नो पाहत है अब टूल पब और कि टूल हुआ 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 जाएं पर फोड़ा है के अज़ुए अकल किश्ण ममी कैसी माह हो तुम एक बच्चा नहीं समँगा जाता तुमसे अगर में वक्त पर ना पहुंचता तो वह गंडे से उठा लेगा होते अगर इसे कुछ हो जाता, तो हम सब का क्या हाल होता, यही एक रोश्टी है जिन्दगी की, अगर यही बुझ जाती, तो हम सब ठोक रिखाते परते हैं अगर आएपाइड, इसे कुछ जादा क्या है, क्या कि मैं अपने और को रोग नहीं सका, मैं भी किशन को बहुत चाहता हूं न, आपके हो निकल रहा है बहु, जमाने का कुछ खयाल, कुछ आइसास है तुम्हें, आज तुमने जो कुछ किया, मुझे अच्छा नहीं लगा मैंने क्या किया माजी, भरे मेले में किसी गहर का हाथ पकड़ना, अपनी साड़ी फाड़ कर पट्टी बांदना, किसी शरीफ औरत को शोभा नहीं देता उन्हें चोट लेगी थी, खुन बह रहा था, और फिर उन्होंने हमारे बच्चे के जान बचाए थी एहसान मैं भी बांती हूँ, लेकिन इसका मतलब यह नहीं, कि तुम अपने आपको भूल जाओ, एक जरासी बद्दामी, सारे खांदान की नेकनामी को ले डुबेगा तुम्हें अपनी लाज के साथ साथ, घर की इज़त का भी खयाल रखना चाहिए आएंदा तुम आनन से नहीं मिलोगी बहू नमस्ते माची, नमस्ते, किशिन कहा है, वो नहीं है और ये शदा, वो भी नहीं है मैं इधर से गुजर रहता सोचा, मिलता चलू आप हमेशा इधर से ही क्यों घुजरा करते हैं जी पूछ सकती हूँ, आप यहां क्यों आते हैं मैं किशिन को देखने आता हूँ बच्चे का बाहना बहुत हो गया यहां बार-बार आपका आना ठीक नहीं है आप इस दर्वाजे से आएंगे और हमारी बद्दमी इसी दर्वाजे से बहार जाएंगे आप मुझे गलत समझ रही है मैं सब समझ रही हूँ महरबानी करके आप आएंदा यहां मताय किजी एक गलत काया थे नहुत है